ओडिशा के बालासोर में दो जून को हुए ट्रेन हादसे में मारे गए लोगों के शवों को उनके परिवार वालों को सौंपने की प्रक्रिया शुरू हो गई है। शवों को भुवनेश्वर के एम्स में रखा गया था। हादसे में मारे गए दो सौ तिरानवे लोगों में से अधिकांश के शवों को उनके परिवारों को पहले ही सौंप दिया गया था। हालांकि कई दावेदार होने की वजह से इक्यासी शवों की पहचान नहीं की जा सकी। इन शवों को पारादीप बंदरगाह में खरीदे गए चार अलग-अलग कंटेनरों में माइनस सत्रह डिग्री सेल्सियस पर सुरक्षित रखा गया था। हादसे में मारे गए पांच लोगों के शवों को शुक्रवार को उनके परिवार वालों को सौंप दिया गया।
जो बॉडीज को वो आइडेंटिफाई करने के बाद रेलवेज को मतलब रिलेटिव्स को जब हैंडओवर करते हैं उसके बाद रेलवेज उनका कॉम्पेंसेशन अमाउंट जो है वो पे कर रही है। आज हमारे पास जो डेटा है उस हिसाब से पाँच के लिए आज डीएनए बेसिस में कॉम्पेंसेशन दे रहे हैं।
बलिया बेगूसराय से बोल रहे हैं। बहुत दिन कष्ट कर कष्ट कर रहे हैं। डीएनए भी मिल गया है, सारे चीज़ मिल गया है। जा रहे हैं बिहार, इसका संस्कार उंस्कार भी करेंगे। जो नियम है वो नियम करे हैं।
एम्स से फ़ोन किया था, बोला क्या नाइट में बारह बजे कॉल किया था रात में, बोला आ गया सुबह आ जाओ, अपना काम करा के चला जाओ।
भुवनेश्वर के एम्स में रखे गए इक्यासी शवों में से उनतीस की पहचान की प्रक्रिया पूरी हो चुकी है। डीएनए सैंपलिंग एनालिसिस करने का फैसला एक शव के कई दावेदार होने के बाद लिया गया। राज्य सरकार ने सभी शवों को अपने पैतृक स्थानों पर भेजने के इंतजाम किए हैं।
Total we have uh, 81 bodies with us, and uh, we had already sent uh, 88 uh, um, uh, blood sample for DNA test to uh, AIIMS Delhi. Uh, among them, uh, 29 have already uh, confirmed, and they, uh, we have uh, received that uh, DNA report. We have already contacted to their family members. They have already come to receive here. Uh, mm, uh, some of them, uh, I mean, uh, five family members, they have come here to receive their bodies. We have made all the arrangement to send their body to their native places. Uh, so um, we hope that uh, out of uh, other uh, जो family members, they will come and they will receive their family members.
दो जून को चेन्नई जा रही Coromandel express, Bengaluru Howrah superfast express और एक मालगाड़ी भीषण हादसे का शिकार हो गई थी। इस हादसे में दो सौ सतासी लोगों की मौके पर ही मौत हो गई, जबकि छह और लोगों ने अस्पताल में दम तोड़ दिया। ये हादसा बालासोर जिले के बहनागा बाजार स्टेशन के पास हुआ।